जय Shri Krishna, welcome to Heavenladder. आज हम जानेंगे कि आपका आने वाला हफ्ता आपकी लव लाइफ के लिए कैसा रहेगा, आपके person की फीलिंग्स और उनकी इंटेंशन आपके टूवर्ड्स कैसे रहेंगी और आपके इस रिलेशनशिप की तरफ। जब भी ये वीडियो आपके सामने आएगी उसके आने वाले अगले हफ्ते तक की आपके person की इंटेंशन और फीलिंग्स को बताएगी। आज थोड़ा डिफरेंट करते हैं, आज राशि वाइज करते हैं। अगर आप मेष राशि के हैं, Taurus, वर्गो, तो अलग-अलग आज हम आपके बारे में जानेंगे, तो आपके लिए बहुत कन्वीनियंट होगा इस बार। इस बार राशि वाइज मैं एक एक करके सबको लूंगी और सबकी करंट फीलिंग्स के बारे में आपको बताने की कोशिश करूंगी और टाइम स्टैम्प में आपको टाइम भी मेंशन दे दूंगी ताकि आप अपनी राशि, अपने असेंडेंट यानी कि लगन के हिसाब से आप अपने person की फीलिंग्स को जान सके, उनकी इंटेंशन को जान सके कि आने वाले अगले हफ्ते तक उनकी इंटेंशन और उनकी फीलिंग आपके लिए क्या होगी। तो without wasting time let's start. और आज क्विकली करेंगे ताकि आप जान सके आपके person आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। तो हाय मेष राशि, मैं आपसे स्टार्ट कर रही हूँ। अगर आपकी मेष राशि है, मेष लगन है, यानी कि Aries असेंडेंट, Aries साइन, और चाहे तो आप मून राशि से भी देख सकते हैं, सन राशि से भी देख सकते हैं, तो आपको जैसे कन्वीनियंट लगता है। तो मैं आपके लिए रीडिंग कर रही हूँ और बता सकूंगी इसके बाद कि आपके person की इंटेंशन, उनकी फीलिंग्स आपके लिए आने वाले हफ्ते में क्या रहेगी। और अगर ये रीडिंग पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक प्लीज़ कीजिएगा ताकि मुझे पता चले आपको ये रीडिंग पसंद आई है। कि Aries, सबसे पहली बात तो ये, जिसके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, चाहे ये मेल है या फीमेल है, इसने आपको कमिटमेंट नहीं दिया है, जिसकी वजह से आप अधर में लटके हुए हो। आपको ये भी पर्टिकुलर वे में समझ में नहीं आ रहा कि ये person चाहता क्या है या चाहती क्या है। और ये वो person है जिसने एक तरह का जो डिसीजन लेना होता है ना एक रिलेशन में कि मूव करना है या नहीं करना, कैसा इस रिलेशन को एक तरह का टाइटल देना है, आपको कमिटमेंट तो एक अलग बात होती है, जैसे प्रॉपरली एक तरह का रिलेशन को सीरियस वे में चलाना होता है, वो भी इस person ने नहीं किया, जिसकी वजह से आपको बहुत दिक्कत आ रही होगी। वो person है जिसे आप play boy and play girl के तौर पे कह सकते हो, ये प्लेयर है जिसने बहुत से लोगों के साथ रिलेशन रखा है, लेकिन आने वाले हफ्ते में ये आपको बहुत याद करने वाला है और याद करने वाली है। Aries, आने वाले हफ्ते में ये person पूरी कोशिश करेगा डिटैचमेंट करने की कि वो इस रिलेशन से ओवरकम कर सके, लेकिन वो कर नहीं पाएगा। और इस समय भी वो यही कोशिश कर रहा है, आपको ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहा है या कर रही है कि वो आपसे मूव ऑन हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे नहीं दिखता कि वो आपसे मूव ऑन कर चुके हैं। इसने बहुत माइंड चला लिया आपके साथ, इसे मालूम है कि मेरी अब माइंड गेम्स नहीं चलेगी। आपका ये person बहुत माइंड गेम्स चलाने वाला है या चलाने वाली है, इसने अपनी बातों में आपको बहुत डाला होगा और ये बात ये इस समय राइट now समझ रहा है और इसकी वजह से ये सेटबैक फील कर रहा है। इसको लगता है कि ये हार चुका है या हार चुकी है, बट ये आने वाला हफ्ता इसके लिए बहुत मुश्किल भरा होगा। इसे ये समझ में नहीं आएगा कि मूव ऑन कैसे कर, मतलब मूव ऑन कैसे करे आपसे, ये मूव ऑन नहीं कर पा रहा आपसे, बहुत कोशिश कर रहा है ये समय राइट नाउ जिस समय मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, बट ये नहीं कर पाएगा, इतना मैं आपको क्लियर कर दूं। कभी कभी इस person ने आपको एरोगेंसी भी दिखाई होगी, एक इमोशनली डिटैच होने की कोशिश की होगी कि भाई मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरा दिल बहुत पक्का है, मैं हार्ट ड्राई हार्ट का हूँ, मुझे फर्क नहीं पड़ता। बट ये वो person है जिसके अंदर ही अंदर वो खोखला होता जा रहा है, इसे हर फीलिंग्स असर करती है, ये माने या ना माने। और आने वाले हफ्ते में यही रहेगा, आने वाले हफ्ते में ये रिपेंटेंस में रहेगा, पछतावा रहेगा इसको कि इसने आपको सही नहीं दिया, इसके वजह से ये अपने आप को अकेलापन अकेला करके चलेगा, ये लोगों से सोशल गैदरिंग नहीं करेगा, कम से कम करने की कोशिश करेगा, एक तरह से अपने आप को आइसोलेट, अकेले में रहने की कोशिश करेगा, क्योंकि इस समय राइट now ये अपने आप को लेकर बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज्ड है कि इसे क्या करना है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है। सीरियसली एक बात बताऊं, मुझे लगता है कि आपने इसकी लाइफ पर बहुत भारी असर किया है, जिसकी वजह से इसका अपने आप पर कॉन्फिडेंस ही खत्म हो गया। मैं जानना चाहती हूँ कि इसकी आने वाले कल में इंटेंशन आपके लिए क्या रहेगी, मतलब क्या स्टेप उठा सकता है ये Aries वालों के लिए। ओके, ये कार्ड गिर गया अपने आप, ये लूंगी मैं। तो ये person आपके टुवर्ड सेकंड चांस मांगने के लिए आ रहा है या आ रही हैं। यहाँ पे ये फील हो रहा है कि ये person के मन में इस हफ्ते आते आते आपसे डिटैचमेंट की कोशिश में करते करते एक फीलिंग्स उसके ऊपर हावी होनी शुरू हो जाएगी। ये आपके टूवर्ड्स इनिशिएट लेने की सोचेगा। हो सकता है ये आपसे सेकंड चांस मांगे चाहे सेक्सुअली अट्रैक्ट होकर, लेकिन यहाँ पे मुझे लव्स की फीलिंग भी नजर आ रही है। अगर आप इस रिलेशन को लेकर पॉजिटिव हो रहे हो और पॉजिटिव रहोगे तो ये person भी आपके साथ पॉजिटिव रहेगा। तो Aries, this is your reading. आपके person की मैंने इंटेंशन बताने की कोशिश की, उनकी फीलिंग्स कैसे रहेगी आने वाले हफ्ते के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, अब चलते हैं Taurus की तरफ। हाय Taurus, अगर आप राशि से अपने आप को देख रहे हैं या लगन से, असेंडेंट से, अगर आपका Taurus असेंडेंट है तो भी रीडिंग आपके लिए है। आप moon sign, sun sign, ascendant sign कुछ भी देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आपके person की आने वाले हफ्ते में इंटेंशन और फीलिंग्स आपके टुवर्ड्स क्या रहेंगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अपनी रीडिंग पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक का बटन प्लीज़ दबा दीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि आपको ये रीडिंग पसंद आई है।
इस समय आपका ये person मुझे लगता है कि आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर मुझे जॉब नजर आ रही है, कोई नया करने की कोशिश कर रहा है। ये अपने किसी काम को लेकर बहुत परेशान है। अगर आप लोगों का ब्रेकअप हो चुका है, मैं तो कहूंगी आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में होने चाहिए, क्योंकि आपका person आपको बिना कुछ बताए, बिना कुछ जैसे मजार में छोड़कर, बिना कोई जहां पे आपको मनाया जा सकता था, छोटी सी बात को बढ़ाकर वो आगे बढ़ चुका है, ये बढ़ने की कोशिश कर रहा है, आपको ऐसा महसूस हो रहा है। और सीरियसली बताऊं, वो कोशिश भी कर रहा है। आपका person मुझे क्यों फील हो रहा है कि किसी बैड हैबिट में है, ड्रिंकिंग में अपने आप को डुबोने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो आपसे हाईली सेक्सुअली अट्रैक्टेड है और उसका कुछ बन नहीं रहा, आपसे बात नहीं हो पा रही, तो अपने आप को वह उस चीज में डालने की कोशिश करेगा, अपना ध्यान डाइवर्ट करने की कोशिश करेगा। मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ। Taurus, आपके person को आने वाले हफ्ते में ये फील होगा कि आप उसको वर्दी नहीं मानते, आप उसको अपने लायक नहीं मानते, इसलिए आप उससे दूर जा रहे हो। आपके इस person को ये फील हो रहा है और आने वाले कल में और ज्यादा होगा कि भाई ये person जिसके लिए मैंने इतना कुछ करने की कोशिश की, मुझे नहीं पता आपके person ने कितना करने की कोशिश की, लेकिन ये person मानता है मैंने एफर्ट बहुत डाला है, मैंने इसको पटाने के लिए, चाहे मेल हो या फीमेल हो, बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ देने की कोशिश की है, लेकिन ये मेरी बोतल में नहीं उतरी या नहीं उतरा, जिसकी वजह से आपका person अपने आप को डिटैच करने के लिए, आपसे दूर होने की कोशिश के लिए या अपना ध्यान डाइवर्ट करने की कोशिश करने के लिए मुझे यहाँ पे ड्रिंकिंग में जाते हुए या मे बी ऐसे दोस्तों के बीच में जाते हुए दिख रहे हैं जहां पर ये दुनियादारी से दूर जा सके और आपको भूल सके। ये बंदा भूलने की कोशिश के, आपको भूलने के चक्कर में बैड हैबिट्स में जाते हुए मुझे ज्यादा नजर आ रहा है। अब Taurus, मैं जानना चाहूंगी कि आपके person आपके टूवर्ड्स क्या एक्शन लेंगे, उनकी इंटेंशन रियलिटी में क्या रहेगी हफ्ते में, आने वाले हफ्ते में आपके लिए। आपका person, Taurus का person क्या इनिशिएट लेगा? ओके, अपने आप कार्ड गिर गया है, six of swords. Okay, Taurus का person आने वाले हफ्ते में क्या इंटेंशन रहेगा, क्या इंटेंशन रखेगा और एक्शन लेगा Taurus वालों की तरफ। आपका person Taurus अकेले रहना पसंद करेगा। सॉरी टू से, ये वो person हुए हैं जो इस समय अपने आप को विक्टिम कार्ड में लेके चल रहा है, उसे लग रहा है कि मेरे साथ बुरा हो गया और मूव ऑन होने की कोशिश करेगा आपसे या इस रिलेशन से, लेकिन वो ये बात अच्छी तरह जानता है, वो विक्टिम कार्ड खेलेगा। अगर वो आपके टुवर्ड्स इनिशिएट लेने की सोचेगा भी तो भी वो विक्टिम कार्ड खेलेगा और आपको बोलेगा कि भाई मेरे साथ बुरा हुआ है, तेरे साथ क्या बुरा हुआ है, तूने मेरे साथ बुरा किया। यहाँ पे ये जो भी person है जिसके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, ये person सारा बिल आप पर डालने वाला है। Taurus, ये person अकेलापन रहने की जरूर कोशिश करेगा, लेकिन इस हफ्ते इसके दिमाग में ये बात रहेगी, यहाँ पे nine of water in reverse है, नाइन ऑफ कप्स को ये रिप्रेजेंट करता है, तो आपके टुवर्ड्स इसकी कोई इच्छा थी जो पूरी नहीं हो पाई, जिसका इस बात को इसको दुख है, रिग्रेट है, पछतावा है, विक्टिम है। यहाँ पे टोटली एनर्जी मुझे लगती है यहाँ पर, और ये सारा बिल आप पे डाल रहे हैं। ये आने वाले हफ्ते में ये आप पे बिल डाल रहे होंगे और कह रहे होंगे कि आपने इसके साथ अच्छा नहीं किया है, क्योंकि इसकी विश फुलफिल नहीं हुई है, जो आपसे एक्सपेक्टेशन थी वो पूरी नहीं हुई है। तो Taurus, this is your reading. मैंने कोशिश की आपके person की आने वाले हफ्ते की फीलिंग्स, और साथ में उनकी इंटेंशन बताने की, कैसा वो एक्शन ले सकते हैं या नहीं ले सकते। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आगे चलते हैं Gemini की तरफ, मिथुन राशि की तरफ। हाय Gemini, हाय मिथुन। अगर आपकी राशि असेंडेंट मिथुन राशि है, मिथुन लगन है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। जानते हैं आपके person की क्या इंटेंशन रहेगी आने वाले समय में और क्या फीलिंग्स रहेंगी आपके टुवर्ड्स। और अगर आपको ये रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके। एंड then channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। Taurus के person की आने वाले हफ्ते क्या फीलिंग्स रहेंगे। Gemini और मिथुन, आप लोगों को एक बात बता दूं, आपका ये जो भी person है इस समय काफ़ी ईगोइस्टिक एटीट्यूड में है और आने वाले हफ्ते में भी रहेगा। ये वो person है या तो आपसे उम्र में बड़ा है, नहीं तो इसकी नेचर ऐसी है, काफ़ी अथॉरिटेटिव, काफ़ी डोमिनेटिंग एनर्जी मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ। आने वाले हफ्ते में आपका person बहुत बिजी रहने वाला है अपने वर्क की वजह से और या अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए। तो आपका जो person है आने वाले हफ्ते तक अपने काम में बहुत बिजी रहने वाला है। स्पेसिफिकली पैसा, इस person के लिए पैसा बहुत मैटर करता है। मुझे लगता है आने वाले हफ्ते में आपके इस person को लगता है, लगेगा स्पेसिफिकली आप बहुत एटीट्यूड रखते हो, आप बहुत हटकंडे अपनाते हो उनको दूर रखने के लिए, चिढ़ाने के लिए। यहाँ पे थोड़ा सा person आपके टुवर्ड्स बिटर रहेगा, कड़वा रहेगा। उन्हें आप पसंद भी हो, लेकिन वो कहते हैं ना कि सब कुछ अपने अकॉर्डिंग चाहिए, लेकिन जो आप अपनी बात रखते हो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो वो आपके साथ फिफ्टी फिफ्टी रहेंगे। आने वाले हफ्ते में आपके person की जो फीलिंग है आपके टुवर्ड फिफ्टी फिफ्टी रहेगी, कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव। Gemini, मुझे यहाँ पे फील होता है कि आप दोनों ही दो एक दूसरे को गिव एंड टेक देने में बिलीव करते हो, टिट फॉर टैट में बिलीव करते हो, और आपका person यही मानता है। आपका ये person आपको बहुत ही स्नीकी मान रहा है और आने वाले समय में उसे ये फील होगा कि आप बहुत छुपा के कुछ कर रहे हो, लेकिन ये person आपसे कम्युनिकेशन करना चाहेगा किसी भी हद तक। यहाँ पे ये person आपको ऑनलाइन ऑब्जर्व करेगा, आपके बारे में पता लगाने की कोशिश करेगा। मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि ये person वो हर एफर्ट डालने की कोशिश करेगा कि आपकी इंफॉर्मेशन गैदर कर सके। पता नहीं क्यों मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि आपका person बहुत लायर है, बहुत झूठा, और या आप इसे झूठा मानते हो, जिसकी वजह से इसे घबराहट है कि अगर ये आपके टूवर्ड्स इनिशिएट लेता है, आपसे कम्युनिकेट करता है, तो उसका फायदा कुछ नहीं होगा। इसे लगता है कि आपने इसको समझ लिया है, और आप इसकी अब बातों में आने वाले नहीं हो। तो यहाँ पर ये मुझे दिख रहा है। आने वाले हफ्ते में आपका person आपसे कम्युनिकेशन करने की कोशिश करेगा, लेकिन साथ में डोमिनेटिंग एनर्जी रखेगा, तो सीधा डायरेक्टली इनिशिएट लेने की नहीं सोचेगा। वो आपसे साइन चाहेगा कि आप कोई ऐसा हिंट दो कि उसे लगे आप भी उससे कम्युनिकेशन करना चाहते हो, लेकिन ये आपका person लायर है। मैं आपको एक बात बता दूं, मुझे यहाँ पे एक लायर एनर्जी महसूस हो रही है, तो प्लीज संभल के बात कीजिएगा। कुछ बातें ये person आपसे छुपा रहा है आने वाले हफ्ते में, या ये आपके अलावा भी किसी और से डील कर रहा है और इसने ये बात छुपा रखी है। ये person बहुत स्नीकी है, लेकिन ये आपको स्नीकी मानता है। अब मैं आपके person की अटेंशन और उनके एक्शन आपके टूवर्ड्स निकालना चाहूंगी कि अगले हफ्ते आपके person के इंटेंशन और उनकी एक्शन आपके टूवर्ड्स क्या रहेगा। आपके person सीरियसली मुझे फील नहीं हो रहा कि ये person कोई खास इनिशिएट आपके टूवर्ड्स लेगा। यस, ये आपको ट्विन फ्लेम मानता है, आपके टूवर्ड्स लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देखता है, आपके साथ रिलेशन बनाना चाहता है, आपके साथ इंजॉय करना चाहता है अपनी लाइफ को, लेकिन कोई इनिशिएट ना लेने की वजह से ये person बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस होने वाला है और इसका ये हफ्ता अच्छा आगे वाला नहीं जाने वाला है, शायद आपका भी नहीं। आप दोनों ही एक दूसरे को लेकर रोते हो और दुखी हो, जितना आप दुखी हो ये person भी उतना ही दुखी है। एंड इस मामले में ये डिप्रेस में जाने वाला है। इसको लगता है कि इसने आपके टूवर्ड्स इनिशिएट नहीं लेकर अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारी। ये person सेल्फ सैबोटाज वाला इंसान है, फायर है यहाँ इसके अंदर, आपके साथ एक इसके अंदर करेज नहीं है आपके टूवर्ड्स एक्शन लेने की। तो this is your reading, और if you like this तो like share subscribe our channel.